वेलकम बैक टू दे चैनल तो आज हमारे साथ है रोयल फिंड की एक बहुत ही मैसिव बाइक जो है की कॉंटिनेटल जीटी सिक्स फिप्टी छेसो पचास सीसी में आती है देख सकते हैं काफी भारी भरकम यह दिख रही है और फ्रंट से बात कर लेते हैं तो सबसे पहले फ्र सब्सक्राइब देख आएगा चालू अभी इसमें बैटरी कनेक्शन नहीं है तो मैं आपको नहीं दिखा पा रहा हूं फ्रंट सस्पेंशन की बात कर लें तो इसमें असे में काफी मजबुत और काफी बोल्ड मिलते हैं यहां पर आपको कवर्ड मिलता है नीचे हां कवर् मिल है तो आपको उसमें टूबलेस नहीं आता है डिस्क की बात करने तो 320 mm का इसमें डिस्क मिल जाता है और यह डूवल चैनल और यह बात करने तो आप देख सकते हैं ऐसा मैंने ट्रैक्टर में देखा यह है और पूरा क्रोम में आता है और यहां पर आप देख लेंगे तो आपको पूर प्रॉपर मैटल का मिलेगा रोयल इंफिल्ड की वैजिंग यहां मिल जाएगी जो की इसी बात है यहां आपको दिखेगा कि Continental GT 650 twins यहां पर दो इंजन है दो स्पार्क लक इसमें लगते हैं तो इसमें यहां पर आपको twins की बैजिंग मिल जाएगी तो यह हो गई बात पीछे से इसके पीछे वाले टायर की मैं बात करने तो C8 का टायर लगा है और यहां पर मैं देख पा सब्सक्राओं की 130-78 इसमें 180 इंच के तो रिम सही है लेकिन इसमें टायर की वाइड एंगल 130 mm हो गई है और यह में आपको 270 mm का डिस मिलता है प्लस इसमें ABS भी मिल जाता है तो यह अच्छी बात है कि इसमें फ्रेंट और रियर दोनों में ABS मिलता है रियर के मटगाट के बा एक दम क्लासिक लुक इसे दिया गया है तो काफी क्लासिक है यह यह आप आपको ग्रैब हेंडल मिल जाता है जो की तलमे हैं और यह आप देख सकते हैं कि रियर सस्पेंशन की मैं बात कर लूँ तो इसमें तेलिसकॉपिक फॉक्स मिल जाते हैं विर यह नैट रोक से सभी यहां पर देख नाइट्रोजन का सिलेंडर है इसे नाइट्रोंस सा stepping आप यह हैं और यहां दो सिलेंडर का इंजन है तो दोनों तरफ आपको सैलेंसर देखने को मिलेगा 40 स्टेप काफी बजबूत और काफी अच्छे मिलते हैं रोयल इंफिल्ड की ब्रैंडिंग यहां मिलती है यहां पे एक कवर दे दिया गया है जो कि आपका पैरी थर नज़ा है और यहां भी गयर आप देख पा रहे हैं थोड़ा नज़दीक से दिखाना चाहूँगा कि इसमें गयर आपको कैसा मिलता है सभी में गयर पीछे से निकलता है लेकिन यहां पे आपको गयर इतना भारी भरकम इंजन है तो गयर और 6 स्पीट का इसमें गयर तो वह हैं इसके भारी भरकम जो इंजन आप देख पा रहे हैं इसके पावर और पुट की में बात कर लूँ तो यह 650 CC का इंजन आता है बैसिकल यह टेक्निकली देखा जाता है छेसों अड़ाली से सिगा यह इंजन है पाउर आट्पुट की बात में कर दूँ तो इसमें आप तो पाउर इसमें आपको मिल जाता है तो आप देख सकते हैं कि बाइक के हिसाफ से कि यह पावर काफी ज्यादा होती है और वहीं देखने कोटर देखने को मिल जाता है इसमें अगसीजें और इस गमपनी इसमें क्लेइम आपको कर दीज में माइलेज मिलेगा जो कि माइलेज की वीडियो में चलाते है मैं करूंगा कि क्या बात कर लूँ तो इसमें आपको लेंथ मिल जाती है 2122 mm जो की काफी वाइड है इसमें विर्थ आपको मिल जाती है 744 mm हाइट आपको मिल जाती है 1024 mm और वहीं बात कर लें सीट हाइट की तो सीट हाइट आपको मिल जाती है 793 mm तो जो की तो आप कितने भी अगर थोड़ा सा तौल भी है थोड़ा सा छोटे में आपके लिए यह ठीक ठाजी है बाकि और इसकी वीडियो में राइट की वीडियो में बात करूंगा और गाइस किसा फ्यूल टैंक मिल ज के सेहता है तो काफि इसका रोट पर पर ड Nove像 काफि अच्छा रहता है और काफिए अच्छा रहेंगा और यह सारी चीजे पात कर लें इसके वारेंटी की तो देन साल औरУ 4,000 किलोमिटर दूर का इसमें कंपनी वारेंटी देती है तो मैंत इस चीज हैं जी टी यहाँ पर आपको डियारे मिलता है वाकि हेलोजन में ही आपको यह लाइट मिलती है तो काई से ही बात कर लेते हैं इसके कंसोल की तो यहाँ पर आपको हाई विम लोविम मिल जाता है जो आप लाइट का थ्रो भी आप देख सकते हैं सामने मेरे यहाँ पर पासिंग लाइट मिल जाती है और हो पॉर्च सरा αυτं है जाता है और स्ट्वर मिलिवेगा कि यहाई यह पिडियू मिलेगा यहां कि पहली फ़लिक है जिसमें आट के मीटर देख रहा हूं यहां पे आपको एक छोटी सी मिल जाती है जिसको आपको यहां से टॉगल कर सकते हैं इसमें आपको ट्रिप A, ट्रिप B और ओडो मीटर दिखा जाता है और फ्यूल का लेवल नॉर्मल यहीं सारी चीजे दिखा दें यहां पे आपको ABS की लाइट और यहां प इसको स्टार्ट करके मैं दिखा देता हूं कि इसका Clay Ranch का आइसे आप उधिसमें दो सिलेंडर का कर दूं तो यह राइगड में है प्रियंका मोटर्स पे 3,66,861 रुपे इसकी ऑन रोड प्राइज है बाइक आपको अच्छी लगती है तो आप टेस्ट राइड के लिए आ सकते हैं प्रियंका मोटर्स जो की राइगड में है और वीडियो गर आपको अच्छी लगती है तो लाइक से और सस्क्राइब आप कर दीजेगा मिलता है किसी और वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद